साथियों सुबह सुबह का वक्त है और आप चिड़ियों के चहचहाने की साथ में गिलहरी के बोलने की आवाज़ को बहुत ही गौर से सुन पा रहे होंगे। तो आज यहाँ हम दोस्तों आपके लिए एक ऐसा flower लेके आए हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि ये जो flower है, इसको बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी पूरी लाइफ में एक या दो बार देख पाते हैं। और ऐसे भी लोग होते हैं जो शायद अपनी पूरी लाइफ में इस flower को कभी नहीं देख पाते हैं। ये फूल है दोस्तों, बांस का फूल, bamboo flower. तो ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ, बहुत क्लियर दिखाने वाला हूँ, बहुत अच्छे से दिखाने वाला हूँ। और इसके बारे में बहुत सारी मैंने video बना रखी हैं। बांस के बारे में, बांस के फूलों के बारे में काफ़ी सारी video बना रखी हैं, आप उन video को देख सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ पे बस सिर्फ़ और सिर्फ बांस के फूलों का दृश्य आपको दिखाने वाला हूँ और कुछ कुछ बातें भी करेंगे हम। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि ये जो है गुच्छा टाइप जो आप देख रहे हैं, इसके ऊपर छोटे छोटे बाल वाइट से दिख रहे हैं। तो ये जो बाल हैं यही बेसिकली flower भी है और यही बांस का बीज भी है। यही जो बीज है वो सूखने के बाद नीचे गिर जाता है और जो पहली इसके बाद बरसात होती है, बरसात में फिर जो है ये दोबारा से नए बीज जो है उग जाते हैं। हालांकि इसके बारे में बहुत सारी कहावतें हैं। फूल जिस साल आता है उस साल जो है फसलें बर्बाद हो जाती हैं, सूखा पड़ जाता है, अकाल पड़ जाता है। क्योंकि इसके फूल जो है, बांस की जो पूरी लाइफ होती है जो कि पचास साल से सत्तर साल हो सकती है, उसमें सिर्फ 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 एक बार अपनी पूरी लाइफ में सिर्फ एक बार फ्लावरिंग करता है और मिनिमम कम से कम पच्चीस से तीस साल ले लेता है। पहली जो फ्लावरिंग इसकी होती है वो पच्चीस से तीस साल से कम तो नहीं होती है। पच्चीस साल गुजरने के बाद, तीस साल गुजरने के बाद लाइफ ख़त्म करने से पहले, चाहे वो पचास साल हो सत्तर साल हो, उससे पहले सिर्फ एक बार फ्लावरिंग करेगा। तो इसीलिए जो थंबनेल में आपने टाइटल देखा कि बहुत कम लोग होते हैं, या मैं कहूँगा कि बहुत खुशनसीब लोग होते हैं जो शायद फूल अपनी लाइफ में देख पाते हों। गांव वगैरह में तो बहुत सारे लोग हैं जो अपनी पूरी लाइफ में दो बार तीन बार भी देख लेते हैं, क्योंकि वहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा होते हैं, बांस भी बहुत सारे होते हैं। लेकिन बड़े बड़े शहरों की बात करें, बड़े बड़े शहरों में जो लोग रहते हैं तो वहाँ पे बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी पूरी लाइफ में शहरों से बाहर ज़्यादातर जाते रहते हैं, तो वो कई बार एक दो बार देख लेते हैं अपनी पूरी लाइफ में इसके जो फूल होते हैं वो। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपनी पूरी लाइफ में बांस का फूल देख ही नहीं पाते हैं कि वो आखिर होता कैसे है। हालांकि आजकल इंटरनेट का ज़माना है, आप घर बैठे बहुत सारी चीज़ें video में देख सकते हैं, लेकिन जो सामने जा कर के देखना होता है वो बाँस का फूल जो है बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी लाइफ में अपनी आँखों से सामने जो वास्तविक रूप से देख पाते हैं। तो इसलिए जो है बाँस का व्यू यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका जो फूल है वो मैंने काफ़ी कोशिश किया है कि बहुत अच्छे से जो है वीडियो शूट करके आपको जो है दिखाऊं। देखिए ऊपर जो है सफ़ेद सफ़ेद जो बाल दिख रहे हैं यही इसका फूल है जो मेरे हाथों पे गिरा हुआ है। और उसके अंदर यहाँ फलियाँ होती हैं, फलियों के अंदर बीज होते हैं। बीज का जो साइज़ है वो चावल के बराबर हो सकता है, जौ जो होता है जौ का दाना जौ के बराबर होता है। तो इस तरह से ये फूल होता है। इन फूलों पे मधुमक्खियाँ बहुत सारी आती हैं। मधुमक्खियाँ फूलों का रस जो है निकालने के लिए आती हैं यहाँ पे। तो जहाँ पे मैं अभी मौजूद हूँ इसके अंदर सुबह सुबह जो है बहुत सारी मधुमक्खियाँ आ जाती हैं फ्लावर का रस लेने के लिए। अभी भी मैं video me आप देखेंगे तो बहुत सारी मधुमक्खियाँ दिख जाएंगी। तो इस तरह से मैंने कोशिश किया है कि आपको जो है बांस का जो फूल होता है, bamboo flower होता है, उसको मैं अच्छे से दिखा सकूं। और कभी दोस्तों अगर आपको बांस का फूल कहीं दिख जाए, किसी बांस में फ्लावर खिले हुए दिख जाएं, तो आप ज़रूर उसके पास जाएं, उसको देखें और महसूस करें। वैसे तो ये जो है फ्लावर काफ़ी कटीले होते हैं, अगर हाथ लगाओ ध्यान से, अगर हाथ ठीक से ना लगाओ तो ये हाथों में चुभ जाते हैं, सॉफ्ट स्किन में बहुत ज़्यादा चुभते हैं, कांटेदार होते हैं ये। लेकिन बहुत करीब जाने से, अगर आप बहुत करीब जाएंगे तो इन फ्लावर में थोड़ी थोड़ी जो है खुशबू भी मौजूद होती है। तो चलिए दोस्तों, आप जो है bamboo flower यानी कि बांस के जो फूल हैं उनका दृश्य देखिए और हम जो है दोबारा आपको मिलते हैं एक नई video के साथ।